आजकल हर एक चीज स्मार्ट होते जा रही है पप्पू को छोड़के अब यह दिखिए यह एक water bottle है लेकिन यह साधारन water bottle नहीं है यह एक smart water bottle है इस smart water bottle की कीमत है 1200 रुपे के आज पास इस वीडियो में मैं इसकी unboxing करने वाला हूँ और आपको इसके खास features के बारे में बताऊं नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गोगी और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कीजिए और बेल आइकन को भी एनेबल कर दीजिए ये है कोखील स्पोर्ट्स स्मार्ट बॉटल इसकी कीमत जैसे कि मैंने कहा 1200 रुपे के आसपास है लेकिन मैं आपको कुछ कुपन कोट्स भी दूँगा जिससे आपको ये और भी सस्ते दाम में मिल जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं जो प्रड़क का इन्फॉर्मेशन है किस तरीके से काम करता है वो डीटेल्स में बॉक्स के उपर मेंचन किया हुआ है स्पेसिफिकेशन भी मेंचन किया हुआ है खास बात 1200 mAh की इसमें नॉन रुमियोबल बैटरी है और इसमें दो वाटर ट आपको मिलता हूँ और देख सकते हैं कि बॉक्स के अंदर आपको मिलता है यह डेटा केबल यूएसबी तो माइक्रो यूएसबी डेटा केबल इसका इसमें जो बैटरी है उसे चार्च कर पाएंगे और यह देखिए दो चीज है एक तो यह यूजर मैनुल अच्छी बात यह है कि यह जो यूजर मैनुल है यह इंगलिश लैंगूज में है यह देखिए इसमें आपको प्रड़क के बारे में सारी डीटेल्स में जानकारी मिल जाएगी और यह है मेन कॉम्पोनेंट में प्रडाक्ट कोखील स्पोर्ट्स स्मार्ट वाटर बॉटल तो बस यह सारी है यह प्लास्टिक से बनी हुई है नॉन टॉक्सिक माटिरियल का इस्तमाल किया गया है बिल्ट कॉलिटी और फिनेशिंग बहुत ही बढ़िया है बहुत ही प्रीमियम है इसमें दो स्टोरेज है एक तो 400 ml का है और दूसरा साथ ml का यह जो बीच में आप देख रहे हैं यह यहाँ पर रबर टाइप मतिरियल का इस्तमाल किया गया है गृप के लिए यह वाटर बाटल दिखने में काफी अंकर्शक है इस तरीके से आप इसका धकन है उसे खोल सकते हैं और इस तरीके से धकन को बन कर सकते हैं ऊपर का जो भाग है उसमें 400 ml पानी दाल सकते हैं और य यहां पर यह जो आप देख रहे हैं यह है नानो स्प्रे और यह काम तभी करता है जब आप इस बटन को नीचे पुश करते हैं तो जो भी स्मार्ट फीचर है इस बॉटल में वो इस सेक्शन में है यह देखिए यह उपर वाला भाग है जिसमें आपको सिर्फ पानी भरना है बस उत्रा ही तो जो मेन कॉंपएट है वो यहाँ पर है चोटे से भाग में और इसको मैं इसके साथ मैं अटाच कर देता हूँ और इसको आपको अच्छी तरीके से attach करना है ताकि ये totally leak proof हो जाए यहाँ पर marking भी दी गई है किस तरीके से ये lock हो जाता है ये लिजे अब lock हो गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है button और उसके नीचे यहाँ पर ये है micro USB port जिसका इस्तमाल करके इसमें जो built-in battery है उसे आप charge कर पाएंगे चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये smart water bottle करता क्या है ये देखिए जो button है इसे जब मैं प्रेस करता हूँ तो इसमें जो built-in light है वो on हो जाती है ये देखिए इस तरीके से तो ये जो light है इसका आप इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप camping में जाते हैं या कहीं पर अंधिरा है तो वहाँ पर आप इस light का इस्तमाल कर सकते हैं फिर से button को प्रेस कर दीजिए और ये blinking red light आपको मिल जाती है अभी जो blinking red light है इसका आप इस्तमाल safety के लिए कर सकते हैं जैसे कि आप cycling कर रहे हैं तो इसको on कर सकते हैं बटन को फिर से प्रेस कर दिजी और जो lights है वो off हो जाएंगे अब यह जो बटन है इसे मैं प्रेस करके hold करने वाला हूँ देखे क्या होता है देखा आपने blue light blink हुई और beep sound भी आया मतलब कि इसमें जो reminder feature है वो activate हो गया है reminder मतलब कि 2 गंटे के बाद हर 2 गंटे के बाद आपको यह remind करेगा कि आपको पानी पीना है off करने के लिए फिर से प्रेस करके hold कीजिए तो यह जो reminder feature है यह off हो जाएगा अगर इसे आप on करके रखेंगे तो हर 2 गंटे के बाद आपको remind करता रहेगा कि आपको पानी पीना है beep sound भी आएगा और साथ में जो light है blue light वो भी blink करना शुरू हो जाएगा 60 ml का यह जो tank है इसमें मैंने पानी भर दिया है और आपको मैं nano spray के बार में बताता हूँ बहुत ही interesting feature है यह देखिए पहले इसको मैं lock कर देता हूँ अची तरीके से ताकि यह leak proof हो जाए यह अची तरीके से lock हो गया है और अब मैं जो spray function है उसे enable करता हूँ उसके लिए यह बटन दिया गया है इसे आपको नीचे slide करना है बस इतना ही इसे मैं नीचे slide कर देता हूँ और ध्यान से देखिए किस तरीके से पानी spray हो रहा है automatically लेकिन क्योंकि मैंने इस bottle को थोड़ा सा टेड़ा पकड़ा हुआ है इसलिए यह इतनी अची तरीके से spray नहीं हो रहा है बहुत important है कि आपको जो bottle है उसे सीधे तरीके से रखना है अगर आपको यह feature का इस्तमाल करना है यह देखिए यहाँ पर मैंने इसे सीधी तरीके से रख दिया है और अब यह अची तरीके से spray कर रहा है यह है nano spray nano spray का मतलब इसमें जो पानी था उसी को spray किया जा रहा है लेकिन इतना पतला है इतना पतला है कि आपके हाथ गीले नहीं होंगे और ऐसा लगता है जैसा कि दुवा निकल रहा है exercise के बाद आप यह nano spray feature का इस्तमाल कर सकते हैं अपने चेहरे पर इसे beauty spray भी कहा जाता है यह आपके चेहरे को जरा भी गीला नहीं करेगा आपका जो skin है वो इस पानी को तुरंथ ही absorb कर लेगा डिख सकते हैं कि यहाँ पर जरा भी गीला नहीं हो रहा है और इस feature का जब आप अपने चेहरे पर इस्तमाल करते हैं तो एक freshness का एहसास होता है exercise करने के बाद आपको बहुत ही fresh feel होगा battery की अगर बात करें तो 3-4 गंटे लग जाएंगे full charge के लिए और full charge पर आपको मिल सकता है तकरीबन 7 गंटे का non-stop usage अगर आप LED light का इस्तमाल करेंगे तो और अगर आप LED light और spray का दोनों का इस्तमाल करेंगे तो तकरीबन 3 गंटे के अंदर ये जो battery है ये खतम हो जाएगा और फिर से आपको recharge के लिए रखना पड़ेगा अगर आप सिर्फ spray का इस्तमाल करेंगे तो battery life तकरीबन 2 गंटे के आसपास रहेगी लेकिन ये जो nano spray है इसे आप एक घंटे से जादा इस्तमाल नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसमें जो पानी है 60 ml का वो खतम हो जाएगा तो ये बहुत ही unique और interesting product है चार colors में available है आप इसे gear based website से खरीच सकते हैं इसकी कीमत shipping के साथ में priority line shipping के साथ में पढ़ जाएगी तकरीबन 19 डॉलर मतलब की 1200 रुपे के आसपास लेकिन मैंने एक coupon code दिया हुआ है अगर आप उस coupon code का इस्तमाल करेंगे तो आपको ये पढ़ जाएगा तकरीबन 1000 रुपे के आसपास इसका link जहांसे आप इसे खरीच सकते हैं और coupon code दोनों ही मैंने वीडियो description में दिया हुआ है और याद रखिए जब कभी आप Gearbest से order करते हैं तो priority line shipping का इस्तमाल कीजिए तो ये product आपको कैसा लगा इसके बारे में हमें ज़रूर बताइए इस वीडियो को like कीजिए, share कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए धन्यवाद